हेलो बच्चों, नमस्ते। जैसा कि हम लोग चैप्टर नंबर पाँच, लघुत्तम समापवर्त और महत्तम समापवर्तक भी पढ़ रहे हैं, तो चलिए इसमें देखते हैं आगे का क्वेश्चन। तो देखिए साधित उदाहरण का क्वेश्चन नंबर तीन, ये लिखा हुआ है इसमें क्वेश्चन में, दो संख्याओं का मासापा बारह तथा लासापा दो हज़ार पाँच सौ बीस है, इनमें से यदि एक संख्या पाँच सौ चार है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। मतलब कह रहा है कि कोई ऐसी दो संख्याएं हैं, अगर उनका मासापा निकालो तो बारह आता है और लासापा निकालो तो दो हज़ार पाँच सौ बीस आता है। यदि इनमें से एक संख्या पाँच सौ चार है तो दूसरी संख्या क्या होगी, यानी एक संख्या मालूम है पाँच सौ चार और हमें दूसरी संख्या मालूम करना है। तो जब इस तरह का क्वेश्चन हो तो इसके लिए एक फार्मूला होता है, यहाँ मैंने ऊपर लिखा है, इसका होता है पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासापा गुणे मासापा। अब इन चारों में से कोई तीन मालूम रहे और एक कोई ना मालूम रहे तो इसी फार्मूले से निकलेगा। अगर मान लो दूसरी संख्या मालूम है, लासापा मालूम है, मासापा मालूम है, तो इसी इसी फार्मूले से पहली संख्या मालूम होगा। अगर मान लो पहली संख्या मालूम है, लासापा मालूम है, मासापा मालूम है और आपको दूसरी संख्या निकालनी है तो इसी फार्मूले से आपको लगाना पड़ेगा। अगर मान लो पहली संख्या मालूम है, दूसरी संख्या मालूम है, लासापा मालूम है और निकालना मासापा, तब भी यही फार्मूला। अगर आपको मासापा मालूम है, पहली संख्या मालूम है, दूसरी संख्या मालूम है और निकालना लासापा, तब भी यही फार्मूला आपका यूज होगा पूरे प्रश्न में। ठीक, तो जो साधित उदाहरण का तीसरा क्वेश्चन है इसी फार्मूला लगेगा, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासापा गुणे मासापा। तो चलिए इसको हल करते हैं हम लोग। तो इसमें जो जो पहले दिया है उसको हम लोग लिखेंगे। जैसे क्या मालूम है, मासापा कितना है बारह, तो लिख दो मा सा पा बराबर बारह। फिर क्या मालूम है लासापा, लासापा कितना है दो हज़ार पाँच सौ बीस है, तो कामा लगा कर लिख दो लासापा बराबर दो हज़ार पाँच सौ बीस। फिर लिखा है यदि इनमें से एक संख्या पाँच सौ चार है, एक संख्या यानी कि पहली संख्या, पहली संख्या बराबर पाँच सौ चार, तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। तो यहाँ लिख दो माना दूसरी संख्या बराबर एक्स, कुछ भी मान सकते हो, ए बी सी डी कुछ भी लिख सकते हो, जो मालूम ना रहेगा तो उसको क्या मान लोगे, एक्स मान लेंगे हम। ठीक है, तो इतना लिखने के बाद हम पहले लिखेंगे यहाँ पर सूत्र। सूत्र क्या होता है हमारा, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासापा गुणे मासापा। ठीक, तो इसमें पहली संख्या कितना दिया है? 504, तो पहली संख्या के नीचे लिख दो 504 गुणे दूसरी संख्या क्या माने हो? यक्स माने हो, तो बरा यक्स लिख दो दूसरी संख्या के स्थान पर, फिर बराबर लगा तो बराबर लगाओ। लासापा, लासापा कितना दिया? 2520, तो यहाँ लिख दो 2520 गुणे मासापा, मासापा कितना दिया है? 12, तो यहाँ लिख दो 12। अब हमें क्या निकालना है? यक्स का मान निकालना है। तो जब भी यक्स और जो नंबर रहेगा, जो संख्या रहेगी और जो भी चरराशि रहेगा, इस यक्स को बोलते हैं मैथ में चरराशि, है ना, ए बी सी डी कुछ भी रहेगा तो उसको बोलेंगे चरराशि। तो कोई भी लेटर यहाँ पर लिखो और कोई एक संख्या हो उसके बीच में अगर गुणे का चिन्ह लगा हो तो जब भी हमें यक्स का मान निकालना होगा तो जब यक्स को रोकोगे आप तो हो जाएगा यक्स बराबर, पहले जो यहाँ संख्या दी हुई है गुणे के रूप में उसको लिखो 2520 गुणे बारह, और जो यहाँ 504 है वो चला जाएगा बटे में, कहाँ जाएगा? बटे में चले जाएगा 504। ठीक, अब क्या करेंगे, ऊपर जब मल्टीप्लाई रहता है, ठीक, और जब बटे में लिखा जाता है तो ऊपर नीचे हम भाग करते हैं सेम संख्या से। मतलब मान लो अगर 12 को जिस संख्या से भाग करें तो उसी संख्या से 504 को भाग कर दें, मतलब सेम संख्या से ऊपर भाग, सेम संख्या से नीचे भाग। तो देखो बारह के पहाड़े में बारह आता है कि नहीं आता है, तो बारह के बारह, बारह से बारह कट जाएगा, और बारह से जब पाँच सौ चार को भाग करोगे तो पाँच सौ चार भी कट जाएगा। देखो बारह का पहाड़ा कितने बार, एक बार, तो बारह आ जाएगा। अब बारह का पहाड़ा पढ़ो पचास से ज़्यादा ना जाए, तो बारह चौक अड़तालीस, पचास में से अड़तालीस घटाओ बाकी बचा दो, दो और चार चौबीस, तो बारह दुन्ना चौबीस हो गया। ठीक, बारह से ऊपर भाग करे, बारह से नीचे भाग करे। अब जो बचा उसको लिख दो, यक्स बराबर दो हज़ार पाँच सौ बीस का गुणा एक से होगा तो हो जाएगा दो हज़ार पाँच सौ बीस बटे बटे कितना बचा, बयालीस बचा, तो बयालीस लिख दो। ठीक, अब उसके बाद अब बयालीस और दो हज़ार पाँच सौ बीस को भाग करना है, तो बयालीस का पहाड़ा तो याद नहीं है, तो बयालीस छः से कटेगा नहीं कटेगा, तो छः से कट जाएगा, छः से बयालीस। अब ऊपर वाला देखना है छः से भाग होगा कि नहीं होगा, तो छः से भाग कब होता है, जब वो संख्या दो से भी भाग हो जाए और तीन से भाग हो जाए, तो दो से तो भाग होगा दो हज़ार पाँच सौ बीस क्योंकि सम संख्या है, और तीन से भाग होगा कि नहीं होगा, तो दो पाँच सात सात दो नौ नौ जीरो नौ, यानी कि तीन से भी नौ, तीन से भी ये पूरी संख्या भाग हो जाएगी, इसलिए छः से भी भाग हो जाएगी। तो छः से भाग नीचे करो, छः से भाग ऊपर कर दो, तो छः से बयालीस को भाग करोगे बचेगा सात, कितना बचेगा, सात बचेगा। और छः से ऊपर वाले भाग करो तो छः का पड़ बढ़ो पच्चीस से ज़्यादा ना जाए, तो छः चौक चौबीस, हासिल आया एक, एक दो बारह, छः दुन्नी बारह, और फिर जीरो बचा तो छः जीरो जीरो हो गया।
तो बराबर कितना बचा आपके पास ऊपर? चार सौ बीस बटा सात। अब सात किससे भाग होगा? सात से भाग होगा, तो सात करने में सात और सात छक बयालीस और एक बार जीरो हो गया, यानी बराबर आ गया साठ, यानी कि यक्स बराबर कितना आ गया? साठ। तो लिख दो, अतः दूसरी संख्या बराबर, अतः दूसरी संख्या बराबर क्या माने थे? यक्स माने थे, तो यक्स बराबर क्या आ गया? साठ आ गया। यही हो गया आपका आंसर। अब देखते हैं अनुभाग फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर एक। इसमें लिखा है दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक अड़तीस और उनका लघुत्तम समापवर्त अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन है। यदि एक संख्या पंद्रह सौ अट्ठावन है तो दूसरी संख्या होगी, ये भी उसी फार्मूले पर। तो पहले इसमें जो जो मालूम है उसको लिख दो। महत्तम समापवर्तक यानी कि मासापा, यहाँ सोल्यूशन लिखो, लिखो मा सा पा बराबर अड़तीस, फिर ला सा पा बराबर अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन। एक संख्या यानी कि लिखो पहली संख्या, ठीक है, पहली संख्या क्या हो गया? पंद्रह सौ अट्ठावन हो गया। तो दूसरी संख्या होगी, यानी दूसरी संख्या आपको मालूम करना है, तो लिखो माना दूसरी संख्या बराबर यक्स, ठीक, स्मॉल लेटर में एक्स लिखना है, है ना, यक्स या ए या बी या सी कुछ भी मान सकते हो, इसे लेकर जेड तक कोई भी लेटर आप मान सकते हो। तो पहले यहाँ लिखो सूत्र क्या होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासापा गुणे मासापा। तो पहली संख्या क्या है? एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन, तो पहली संख्या के नीचे एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन गुणे दूसरी संख्या क्या है? यक्स, तो यहाँ यक्स लिख दिए। लासापा कितना है? अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन, अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन और गुणे मासापा कितना है? मासापा है आपका अड़तीस, ठीक। तो फिर वही चीज़ क्या लिखा है, एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन गुणे यक्स, यक्स का मान निकालना है तो यक्स को रोक लो आप। तो जब यक्स को रोकोगे तो पहले जो इधर संख्या दी हुई है इसको लिखो, यक्स बराबर अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन गुणे अड़तीस बटा एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन। तो फिर यहाँ पर नीचे भाग करना है, चाहे इसको इसको काटो चाहे इसको इसको काटो, तो हम पहले इसको इसको भाग करेंगे, है ना। ये दो से भी कटेगा दोनों, क्योंकि अड़तीस भी सम संख्या है, एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन भी सम संख्या है, ठीक। तो इसको हम बड़े से बड़े संख्या को लेंगे जिससे जल्दी से जल्दी पूरा भाग हो जाए। अगर छोटी संख्या लोगे तो बहुत ज़्यादा बार भाग करना पड़ेगा आपको। तो देखना है अड़तीस किसके पहाड़ में आता है, सबसे बड़ी संख्या अड़तीस में तो अड़तीस आएगा ही, नहीं उससे छोटा क्या रहेगा उन्नीस, उन्नीस के पहाड़े में अड़तीस आएगा, यानी उन्नीस से अगर अड़तीस को भाग करो तो अड़तीस भाग हो जाएगा। उसी प्रकार जब पंद्रह सौ अट्ठावन को भाग करोगे उन्नीस से तब भी भाग होगा। पहले आपको देखना है तब भाग करना है, नहीं तुरंत भाग कर दो। तो उन्नीस का पढ़ पढ़ो अड़तीस आ जाए तो उन्नीस दुना अड़तीस। अब उन्नीस का पढ़ पढ़ो कितना आ जाए एक सौ पचपन, तो उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन। अब एक सौ पचपन में से बावन घटाओ बाकी बचा तीन, तीन और आठ अड़तीस, तो उन्नीस दुना अड़तीस। ठीक, जैसे आभाज गुणनखंड करते थे वैसे यहाँ पर करना है आपको। तो यक्स बराबर क्या बचा, यक्स बराबर बचा अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन गुणे दो बटा बयासी। अब दो से बयासी को भाग कर दो तो दो के नम दो और दो चौका आठ और दो के नम दो हो गया। ठीक, तो यक्स बराबर, यक्स बराबर क्या बचा अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन गुणे एक बराबर अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन और बटा इकतालीस। अब अट्ठानवे अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन सीधे इकतालीस से भाग होगा। तो जब इकतालीस से अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन को भाग करोगे, यहाँ पर हमने भाग कर दिया है, तो कितना बचेगा दो हज़ार तीन सौ चौरानवे। तो यानी इकतालीस का पहाड़ा पढ़ो इकतालीस से एक बार, अब इकतालीस का पहाड़ा पढ़ना है कि अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन आ जाए, तो कितने बार दो हज़ार तीन सौ चौरानवे बार। तो यक्स बराबर आंसर आ गया आपका दो हज़ार तीन सौ चौरानवे। तो यक्स किसका मान था दूसरी संख्या का, तो लिख दो अतः दूसरी संख्या बराबर यक्स, तो यक्स बराबर कितना आ गया दो हज़ार तीन सौ चौरानवे। ये हो गया आपका आंसर। अब देखो अनुभाग सेकंड का पहला सवाल, इसमें लिखा है दो संख्याओं का लासा तथा मासा क्रमशः नौ तथा बारह है। अभी तक सवाल में लासा के बगल में संख्या दी होती थी और मासा के बगल में संख्या दी होती थी, इस बार ऐसा नहीं है। उसमें आगे लिखा है उनमें यदि एक संख्या छः हो तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। देखो पहले लासा आया फिर मासा आया, क्रमशः मतलब क्रमबद्ध है, मतलब एक के बाद दूसरा रहेगा। तो लासा पहले आया तो लासा कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, मासा कितना हो जाएगा बारह, और एक संख्या नहीं कि पहले संख्या। तो ऐसे जब सोल्यूशन लगाओगे तो लिख दोगे लासा बराबर नौ, मासा बराबर बारह, पहली संख्या बराबर छः, माना दूसरी संख्या बराबर यक्स। उसके बाद आप इसको हल कर लोगे जैसे हमने समझाया है पहले क्वेश्चन में। अब देखिए अनुभाग सेकंड का क्वेश्चन नंबर दस, इसमें लिखा हुआ है दो संख्याओं का गुणनफल 216 है, यदि दोनों संख्याओं का मासा तीन है तो उनका लासा होगा। अभी तक जो संख्याएँ थी उनका संख्या अलग दी थी, मतलब पहली संख्या इतनी है या दूसरी संख्या इतनी है, ये दे रहता था। अब इस बार दोनों संख्या को गुणा सीधे दे दिया। जैसे फार्मूला होता ही है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, यानी पहली संख्या का गुणा करो दूसरी संख्या से, तो दोनों गुणा करा कर दिया सीधे। मासापा दिया है तीन, तो लासापा मालूम करो। तो यहाँ पर पहले जो जो मालूम है उसको लिखो। चलो सोल्यूशन। अब यहाँ पर पहली संख्या अलग दूसरी संख्या अलग नहीं लिखोगे, सीधे लिखा है दो संख्याओं का गुणनफल 216 है, यानी कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर हो जाएगा 216। ये डायरेक्ट हो गया, कामा। अब जो और मालूम उसको लिखो, मासा बराबर तीन लिखो, लासा नहीं मालूम है तो लिख दो माना लासा बराबर यक्स। लासा पर क्या मान लिया हमने, यक्स मान लिया। तो लिखो सूत्र क्या होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासा गुणे मासा। अब पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या के स्थान पर सीधे क्या हो जाएगा 216 बराबर लासा क्या है, लासा यक्स है गुणे मासा क्या है, मासा तीन है। ठीक, अब देखो यक्स इस तरफ है तो यहाँ लिख, लिख दो, जब यक्स इधर हो तो लिख दो इस प्रकार। जब देखो 216 किसके बराबर है, यक्स गुणे तीन के, तो यक्स गुणे तीन भी बराबर होगा किसके, 216 के बराबर होगा। ठीक, जब यक्स दाएँ साइड में हो तो वैसा करोगे, बाएँ साइड में रहेगा तो सीधे हो जाएगा, लेकिन अगर दाएँ साइड में है तो पहले लिख दोगे यक्स गुणे तीन बराबर दो सौ सोलह, जो भी सवाल करेगा, क्योंकि दो सौ सोलह बराबर है यक्स गुणे तीन के, तो यक्स गुणे तीन भी बराबर होगा दो सौ सोलह के। तो यक्स को रोको, तो यक्स को रोकोगे तो हो जाएगा दो सौ सोलह बटा तीन। अब तीन और दो सौ सोलह को भाग करो तो तीन से ही भाग होगा, तीन के नम तीन और तीन सत्ते इक्कीस, बाकी बचा छः, तीन दूनी छः, तो एक्स बराबर कितना आ गया, बहत्तर आ गया। तो एक्स किसका मान था, लासा का, तो लिखो अतः लासा बराबर, अतः लासा बराबर यक्स माने थे तो एक्स बराबर आ गया बहत्तर। ये हो गया आपका आंसर। अब देखिए साधित उदाहरण का क्वेश्चन नंबर दूसरा लिखा है तीन पावर माइनस आठ, तीन पावर माइनस ग्यारह, तीन पावर माइनस दस का लासा ज्ञात कीजिए। तो तो जब संख्याएँ माइनस में दी होती है, यहाँ पर क्या लिखा पावर में माइनस आठ लिखा है, यहाँ माइनस ग्यारह है, माइनस दस। तो जब सभी संख्या माइनस में दी हुई हो तो जो दिखने में छोटा होगा वही आपका बड़ा होगा। तो जैसे माइनस आठ लिखा है, माइनस ग्यारह लिखा है, माइनस दस, तो दिखने में छोटा कौन है? आठ छोटा है दिखने में, लेकिन माइनस आठ सबसे बड़ा होगा। अब यहाँ पूछा लासापा क्या होगा, तो यहाँ पर देखो जो नीचे संख्या दी हुई है जिसको बोलते हैं आधार, और जो ऊपर संख्या दी हुई है उसको बोलते हैं घात। तो यानी लिखा तीन पावर तीन के घाते माइनस आठ, तीन के घाते माइनस ग्यारह, तीन के घाते माइनस दस। अब यहाँ पर आधार समान है, तो आधार समान है तो जो पावर सबसे बड़ा होगा, मतलब जो घात सबसे बड़ा होगा वही उसका लासा हो जाएगा। तो हम बताएं क्या है कि अगर जैसे ये दिया है माइनस आठ, ये दिया माइनस ग्यारह, ये दिया माइनस दस, तो जब सभी संख्या माइनस में दी हुई हो तो जो दिखने में छोटा होता ही होता है बड़ा, तो इसमें बड़ा कौन होगा? माइनस आठ, यानी जो इसका लासापा होगा तीनों का, तीनों का लासापा क्या हो जाएगा? तीन के पावर माइनस आठ। अब इसी प्रकार का कुछ सवाल देखेंगे, लेकिन वहाँ पर पावर जो रहेगा वो प्लस में रहेगा, मतलब जो पावर रहेगा घात उसके आगे माइनस चिन्ह नहीं लगा रहेगा। उसी प्रकार का क्वेश्चन है अनुभाग सेकंड का चौबीस नंबर, लिखा पच्चीस पावर तीन, पच्चीस पावर पाँच, पच्चीस पावर सात का लासा होगा। यानी कि लिखा है पच्चीस आधार में है और तीन घात में है, यहाँ भी पच्चीस आधार में है, पाँच घात में है, पच्चीस आधार में है, घात सात में है। ठीक, तो यहाँ पर क्या है, आधार समान है, तो आधार समान है तो जब जिसका घात बड़ा होगा वही उसका लासा होगा। तो यहाँ पर देखो पिछला सवाल जो पढ़े थे उसमें घात जो था, पावर जो था वो माइनस में दिया था, यहाँ पर माइनस में नहीं दिया है। तो अगर पूछा जाए तीन बड़ा है कि पाँच बड़ा कि सात बड़ा, तो क्या बड़ा होगा? सात बड़ा होगा। तो इसका जो लासापा होगा पच्चीस पावर सात होगा। अगर मासापा पूछता है तो मासापा में क्या होता है, पावर जो छोटा होता है वही मासापा होता है। तो मासापा अगर पूछता तो आंसर आता पच्चीस पावर तीन। ठीक, ये लिखा यही कि मतलब जब भी कोई सवाल पावर में रहे और उसका आधार समान रहे, अगर लासा पूछेगा तो जो पावर बड़ा होगा, मतलब जो घात बड़ा होगा वही पूरा नंबर उसका लासा होगा। जैसे यहाँ पच्चीस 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 आधार समान है, लेकिन घात में देखो, घात में यहाँ तीन, घात में यहाँ पाँच, घात में यहाँ सात, तो ये सात सबसे बड़ा है तो पच्चीस पावर सात ही इसका लासा होगा। अगर मासापा पूछता तो जो पावर सबसे छोटा है वो मासापा होता। मासापा अगर पूछेगा तो हो जाएगा पच्चीस पावर तीन मासापा, क्योंकि पावर तीन सबसे छोटा है। अब देखो अनुभाग फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर उन्नीस लिखा है तीस छत्तीस तथा नब्बे के लासा तथा मासा में अंतर है। यानी कि पहले तीस छत्तीस नब्बे का लासा निकालो, चाहे जिस विधि से, चाहे गुणनखंड विधि से चाहे भाग विधि से। उसके बाद तीस छत्तीस नब्बे का मासा निकालो, तो जो लासा आया वो और मासा आया वो, उन दोनों का क्या कर दो, अंतर। अंतर मतलब घटाना, यानी लासा और मासा को आपस में घटा दो, बस हो जाएगा उसका आंसर। अब देखेंगे साधित उदाहरण का छठा सवाल, लिखा है पाँच बटा सत्ताईस कामा पैंतीस बटा इक्यासी कामा बीस बटा इक्कीस का लासा क्या होगा। अभी तक जो सवाल पढ़ते थे उसमें सीधे सीधे संख्या दी होती थी, अब ये संख्या किसमें दी है, बटे में। पाँच बटा सत्ताईस, पैंतीस बटा इक्यासी, बीस बटा इक्कीस का लासा हमें बताना है कितना होगा। अभी तक सीधे सीधे संख्याओं का लासा या मासा निकालते थे, अब पढ़ेंगे बटे में सवाल हो तो उसका लासा या मासा कैसे निकलता है। तो चलिए इसको देखते हैं। तो क्वेश्चन लिखा है साधित उदाहरण का छठवां, पाँच बटा सत्ताईस, पैंतीस बटा इक्यासी, बीस बटा इक्कीस का लासापा ज्ञात कीजिए। तो बहुत ध्यान से देखो, बहुत सिंपल है। जब लासापा कहेगा, ठीक है, जैसे लिखा है पाँच बटा सत्ताईस, तो ये जो पाँच है वो अंश में है और सत्ताईस कहाँ है, हर में। जो बटे में सवाल होता है उसमें ऊपर वाले को अंश बोलते हैं, नीचे वाले को हर बोलते हैं। ऐसे इसमें पैंतीस अंश में है, इक्यासी हर में है, बीस अंश में है और इक्कीस हर में है। तो इन सभी का हमें निकालना लासापा। तो जब लासापा कहेगा तो जो ऊपर संख्या दी हुई है, मतलब जो अंश में है, यानी कि पाँच, पैंतीस, बीस, इसका लासापा निकाल दो, और जो नीचे संख्या दी हुई है उसका निकाल दो मासापा। कब? जब कहे लासापा ज्ञात करो तब। जब बटे में संख्या दी हुई हो और कहे लासापा निकालो तो ऊपर वाले संख्याओं का लासापा और नीचे वाली संख्याओं का मासापा। तो चलिए इसको हल करते हैं। तो पहले निकालेंगे पाँच कामा पैंतीस कामा बीस का लासापा, ठीक। तो दो से करेंगे, पाँच वैसे रहेगा, पैंतीस वैसे रहेगा और दो दहियम बीस हो जाएगा। फिर दो से करो, पाँच पैंतीस वैसे रहेगा और दो पंचे दस हो जाएगा। फिर पाँच से करो, पाँच के नम पाँच, पाँच सते पैंतीस, पाँच के नम पाँच। फिर सात से करो, एक एक एक, यानी यहीं बगल में लिख देते हैं ला सा पा बराबर। ला सा पा कितना आया, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात, दो दूनी चार, चार पंचे बीस और बीस सत्ते एक सौ चालीस। लासा पा कितना आ गया, एक सौ चालीस। अब नीचे वाले क्या निकालेंगे, मासापा निकालेंगे। क्या निकालेंगे, मासापा निकालेंगे, ठीक है, नीचे वाले का। तो किसका मासापा, सत्ताईस, इक्यासी और इक्कीस का मासापा। लिखो अब, तथा सत्ताईस, इक्यासी, इक्कीस का मासापा। लेकिन पहले मासापा किसका निकालोगे, जो दो संख्याएं छोटी हों, तो इक्कीस और सत्ताईस। पहले इक्कीस और सत्ताईस का मासापा का मासापा।
तो इक्कीस कितने इक्कीस, बाकी बचा छः। अब यहाँ इक्कीस उतारो तो छः त्रिक अट्ठारह, बाकी बचा तीन। अब यहाँ छः लिखो तो तीन दूनी छः। अभी मासापा कितना आया? तीन आया। तो लिखो यहाँ पर मासापा बराबर तीन। अब किसका मासापा निकालना है? तीन और जो अभी संख्या बाकी है क्या? इक्यासी, इसका मासापा निकालना है। तो यहीं बगल में लिख देते हैं फिर से, ठीक, क्योंकि अभी नीचे काम पड़ेगा। तो लिखो अब तीन और इक्यासी का मासापा, तीन और इक्यासी का मासापा, तो तीन से करो इक्यासी को, तो तीन दूनी छः, बाकी बचा दो, दो एक इक्कीस, तीन सत्ते इक्कीस। अब इसका एक कोई संख्या नहीं है, यानी पूरा मासापा, किसका मासापा? सत्ताईस, इक्यासी और इक्कीस का मासापा आ गया तीन। अतः सत्ताईस, इक्यासी कामा इक्कीस का मासापा बराबर तीन आ गया। तो बस हो गया। अब लिख दो, इसलिए इसके बाद ये क्या थे, अब लिखेंगे इसलिए क्या था सवाल, पाँच बटा सत्ताईस कामा पैंतीस बटा इक्यासी कामा बीस बटा इक्कीस का लासापा बराबर, तो पहले हम निकाले थे लासापा, तो लासापा कितना आया था एक सौ चालीस, तो एक सौ चालीस लिखेंगे ऊपर, बटे के चिन्ह लगाकर ऊपर एक सौ चालीस लिख दिए, और बटा बाद में क्या निकाले थे मासापा, तो मासापा कितना आ गया तीन आ गया। यही हो गया आपका आंसर, यानी कि जो पाँच बटा सत्ताईस, पैंतीस बटा इक्यासी और बीस बटा इक्कीस का जो लासापा हो कितना आएगा एक सौ चालीस बटा तीन। जब भी बटे में सवाल हो और कहे लासा निकालो, तो जब लासा कहेगा तो ऊपर जो संख्या दी हुई है, चाहे जितनी संख्या दी हो, चाहे तीन जैसे यहाँ पर तीन बटे में दिया हुआ है, भिन्न का सवाल है ये, तो तीन भिन्न संख्याएं दी हुई हैं, तो तीन भिन्न संख्या दी हुई है तो तीन भिन्न संख्या जो ऊपर अंश में है संख्या उसका लासापा निकालो, और जो बाद में क्या करो, जो नीचे हर में रहता है उसका मासापा निकालो, बस वही आंसर हो जाएगा। बटे के रूप में लिख दो। जब लासापा कहेगा तो ऊपर वाली संख्याओं का लासापा और नीचे वाली संख्याओं का मासापा, बस आंसर हो जाएगा। और जब कहेगा कि मतलब जो भिन्न में सवाल दिया रहा है, अभी मान लो यही सवाल है और कहा जाए का मासापा ज्ञात करो, क्या ज्ञात करो मासापा, तो ऊपर वाले का मासापा और नीचे वाले का लासापा, बस आंसर हो जाएगा आपका।
अब जैसे देखो क्वेश्चन नंबर तेरह उसी प्रकार का है, जो भी हमने बताया साधित उदाहरण का छठा सवाल, उसमें लासापा का था, इसमें क्या करा मासापा लिखा है दो बटे सात तथा चार बटे सत्रह का मासापा है, ऐसे लिखा है ना दो बटे सात, तो इसको लिख दोगे ऐसे दो बटा सात और कामा चार बटे सत्रह, तो चार बटा सत्रह ऐसे लिख दोगे। तो जो लिखा है दो बटे सात तथा चार बटे सत्रह का मासा है, तो इसमें क्या करा मासा निकालो, तो ऊपर वाले का मासापा किसका मासापा, दो और चार का मासापा निकाल लो, दो और चार का मासापा आएगा दो, और बाद में क्या करो जो हर है नीचे संख्या है उसका निकालो लासापा, तो जब सात और सत्रह का निकालोगे लासा तो आएगा एक सौ उन्नीस, यानी आंसर आ जाएगा आपका ऊपर दो आया नीचे एक सौ उन्नीस आया, मासापा दो आया और लासापा एक सौ उन्नीस आया, यानी बन गया दो बटा एक सौ उन्नीस। जब मासापा कहेगा तो ऊपर वाली संख्याओं का मासापा और नीचे वाली संख्याओं का लासापा। अब देखो उसी प्रकार का अनुभाग फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर अड़तीस लिखा है अट्ठारह बटा अट्ठारह बटा पच्चीस कामा इक्कीस बटा चालीस कामा पैंतीस बटा पचहत्तर का मासा निकालिए। मासा निकालोगे तो जो चारों ऑप्शन दिया है एक सौ चौबीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ छब्बीस, एक सौ सत्ताईस, ये सब गलत दिया है। अगर इसका सब, इस सवाल का मासापा निकालोगे तो आंसर आएगा एक बटा छः सौ आएगा। क्या आएगा? एक बटा छः सौ। तो मैं बता रहा था कि अगर मासापा निकालोगे इसका आंसर तो जो ऑप्शन दिया वो आपका नहीं आएगा, उसका आंसर आएगा एक बटा छः सौ। अगर लासापा निकालोगे, जैसे कहा जाए अट्ठारह बटा पच्चीस, इक्कीस बटा चालीस, पैंतीस बटा पचहत्तर का लासापा निकालो, निकालिए, है ना, तब उसका आंसर आएगा। इन्हीं चारों में से तब एक सही होगा, वो सही कौन सा होगा, एक सौ छब्बीस सही होगा। ठीक, इसलिए ये जो क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन के अनुसार जो विकल्प दिया वो गलत दिया है। क्वेश्चन करा मासापा निकालो तो मासापा आएगा आपका एक बटा छः सौ ही आएगा, और अगर लासापा निकालते हो तब जाकर एक सौ छब्बीस आपका आंसर आएगा। तो अगर इस सवाल का अगर मासापा आप निकालते हो तो इसे मासापा निकालोगे तो पहले क्या निकालोगे, जो अंश में दिया उसका मासापा और हर में दिया उसका लासापा, बस वही बटे के रूप में लिख दोगे, आंसर आ जाएगा एक बटा छः सौ। मासापा अगर निकालोगे तब किसका मासापा निकालोगे, अट्ठारह इक्कीस पैंतीस, तो अट्ठारह इक्कीस पैंतीस का मासापा निकालोगे आएगा एक, तो एक ऊपर लिख दोगे, बटा लगाओगे, फिर जो संख्या नीचे दी हुई है पच्चीस चालीस पचहत्तर, तो उसका लासापा आएगा छः सौ, तो छः सौ उसके नीचे लिख दोगे। ठीक है, मासापा निकालोगे तब, मासापा अगर कह रहा है तो ऊपर वाली संख्याओं का मासापा, नीचे वाली संख्याओं का लासापा। अगर लासापा निकालोगे तो ऊपर वाली संख्याओं का लासापा, नीचे वाली संख्याओं का मासापा, तब आंसर आएगा आपका एक सौ छब्बीस। अब देखो अनुभाग सेकंड का क्वेश्चन नंबर बाईस लिखा साठ और बहत्तर के महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक का गुणनफल बराबर होगा। यानी कह रहा है कि अगर साठ और बहत्तर का मासापा निकाल लें और साठ और बहत्तर का लासापा निकाल लें तो मासा का गुणा लासापा से कर दो तो वो किसके बराबर होगा। तो फार्मूला क्या होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासापा गुणे मासापा। तो लासापा गुणे मासापा किसके बराबर होगा, दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होगा, क्योंकि दोनों संख्या गुणा करते हैं हम।
दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर लासापा गुणे मासापा होता है, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सही होगा तीन। अब चलिए होमवर्क नोट कीजिए। तो जिन बच्चों के बुक में अनुभाग फर्स्ट में पहला सवाल ये होगा, दो संख्याओं का महत्वपूर्ण समापवर्तक अड़तीस और उनका लघुत्तम समापवर्त अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन है। यदि एक संख्या एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन है तो दूसरी संख्या क्या होगी? पहले ये बच्चे नोट करेंगे जिसके बुक में अनुभाग फर्स्ट में पहला ये सवाल होगा, तो उनको नोट करना है। साधित उदाहरण का दो तीन छः, क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर छठवां। अनुभाग फर्स्ट में क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, क्वेश्चन नंबर चालीस। अनुभाग सेकंड में क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर चौबीस। प्रयास कीजिए में क्वेश्चन नंबर दूसरा, क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवा। ये आपका अट्ठाईस तारीख छठवां महीना दो हज़ार बीस का होमवर्क है। अब वो लोग होमवर्क नोट करेंगे जिनके बुक में अनुभाग फर्स्ट में पहला सवाल होगा, प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याओं में तीन और पाँच दोनों से भाग हो जाने वाली संख्याओं संख्याओं की संख्या है। वो बच्चे नोट कर लें। साधित उदाहरण का दूसरा, तीसरा, छठवां सवाल, अनुभाग फर्स्ट का तीसरा, पांचवा, सत्रहवां सवाल, अनुभाग सेकंड का पहला, दसवां, क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर चौबीस, ये सवाल लगाना है। और प्रयास कीजिएगा क्वेश्चन नंबर तीसरा, सॉरी दूसरा, तीसरा और ग्यारहवां सवाल। जो भी क्वेश्चन नहीं लग पाएगा उसके बारे में बताइएगा, हम आपको फिर से समझा देंगे। Thank you.